गुर्दों में मौजूद फिल्टर्स यानी नेफ्रॉन्स में सेंसर्स लगे होते हैं जो हेल्प करते हैं आपकी बॉडी को हाइड्रेटेड रखने में। मतलब बॉडी को जितना पानी चाहिए उतना रखते हैं, बाकी बाहर निकाल देते हैं। ब्लड प्रेशर को बैलेंस रखते हैं, विटामिन डी को कन्वर्ट करते हैं active form of vitamin D में, बॉडी में मौजूद टॉक्सिन्स और ड्रग्स को बाहर निकालते हैं। मतलब कोई भी जहरीली चीज़ अगर बॉडी में मौजूद है तो उसे बाहर निकाल देते हैं। इंसान की उम्र बढ़ने के साथ साथ इन नेफ्रॉन्स की तादाद हमारी बॉडी में कम होती जाती है। गुर्दों के फेलियर पे इन नेफ्रॉन्स की तादाद आधे से भी कम रह जाती है और ये फिल्टर करने की सलाहियत खो देते हैं। डायबिटिक नेफ्रोपैथी, इन नेफ्रॉन्स में मौजूद प्रोटीन्स और प्रोटीन स्ट्रक्चर्स के साथ शुगर का रिएक्ट करना, मेडिकल टर्म में इसे ग्लाइकेशन कहते हैं और ये वजह बनती है इन ज़रूरी प्रोटीन्स की अनअवेलेबिलिटी की। आपकी बॉडी में इन प्रोटीन्स की ज़रूरत थी, लेकिन शुगर इतनी ज़्यादा बॉडी में कि वो एंगेज रखे हुए हैं इन सब प्रोटीन्स को, इनके साथ रिएक्ट करके बॉन्ड बना के, और अब ये प्रोटीन्स नॉर्मल बॉडी फंक्शन के लिए अवेलेबल ही नहीं। इन दोनों के रिएक्शन के नतीजे में एडवांस्ड ग्लाइकेशन एंड प्रोडक्ट्स बनते हैं जो इन नेफ्रॉन्स को, इन फिल्टर्स को नाकारा बना देते हैं। ये नेफ्रॉन्स अपनी साख्त खो देते हैं और ये रीनल फेलियर की वजह बनता है। रीनल फेलियर के नतीजे में, गुर्दे फेल होने के नतीजे में ये प्रोटीन्स जिन्हें बॉडी में रहना चाहिए था, अब चूंकि रिसाइकल नहीं हो पा रही, जिसके नतीजे में ये यूरिन के जरिए बॉडी से निकलना शुरू हो जाती हैं। यूरिन में प्रोटीन्स का आना एक इंडिकेटर है जिससे आपके किडनी फंक्शन को देखा जाता है, फिल्ट्रेशन रेट को देखा जाता है और इस इंडिकेटर को देखते हुए डॉक्टर्स रीनल डैमेज को डायग्नोज करते हैं। ईडीमा, अब बॉडी इन प्रोटीन्स के लॉस की वजह से पानी स्टोर करने लगती है, पफ्ड अप हो जाती है, सूज जाती है और ये बॉडी में कई जगह पे एक साथ हो सकता है, पूरी बॉडी में पानी भर जाता है। इन निशानियों के आने में तकरीबन 10 साल लग जाते हैं, लेकिन एक निशानी जो गुर्दे फेल होने से बहुत पहले जाहिर होना शुरू हो जाती है वो है नॉक्टूरिया, रात में बार बार पेशाब के लिए उठना। अगर आप रेगुलरली हर रात नींद में पेशाब के लिए उठते हैं, आपसे पूरी रात के लिए यूरिन कंट्रोल नहीं हो पाता, तो ये जाहिर करता है कि आपकी किडनीज नॉर्मल फंक्शन नहीं कर पा रही। सेम मसला उन पेशेंट्स के साथ भी होता है जो शुगर का शिकार। इन दोनों केसेस में बड़ी सिमिलैरिटी है, दोनों मिलती जुलती हैं कि डायबिटीज़ की निशानियां ज़ाहिर होने में भी अमूमन 10 साल लग जाते हैं, तो किडनी प्रॉब्लम्स और डायबिटीज़ साथ साथ चलती हैं। डायबिटीज़ 4 तरह के बॉडी टिश्यूज़ को ख़राब करती है। किडनीज जिनकी हम बात कर रहे हैं, आंखें, नर्वस सिस्टम और आर्टरीज, खून की नालियां। नॉक्टूरिया को आप बड़ी आसानी से ट्रीट कर सकते हैं सिर्फ अगर आप अपनी ब्लड शुगर लेवल को बैलेंस्ड कर लें और अगर आप कम शुगर अपनी बॉडी में डालें। हमारी रोज़मर्रा खाने की चीज़ों में छुपी हुई शुगर के बारे में हमें जानना है। कार्बोहाइड्रेट्स, छना हुआ आटा, पास्ता, सीरियल, समोसा, पकोड़ा, जलेबी, ये शुगर के पहाड़ है, मतलब इनमें कार्बोहाइड्रेट्स की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है और ये कार्ब्स हमारी बॉडी में जाके शुगर में तब्दील हो जाते हैं। हमारी डायबिटिक एसोसिएशन डायबिटीज़ को मैनेज करने की बात तो करती है कि ब्लड शुगर बढ़ गई है तो इंसुलिन ले लें, मेटफॉर्मिन ले लें, फ्लूइड रिटेंशन है तो डायोरेटिक ले लें, हाई कोलेस्ट्रॉल को स्टैटिन से मैनेज कर लें, हाई ब्लड प्रेशर मेडिसिन ले लें। प्रॉब्लम यह है कि हाई ब्लड शुगर को सिर्फ मैनेज करने से ये एक जगह से दूसरी जगह जाएगी, आपके ब्लड से निकल के सेल्स में चली जाएगी, एंडोथीलियम को तबाह करेगी, ऑर्गन फेलियर की वजह बनेगी, लिवर में जाएगी, ये फैट में तब्दील हो जाएगी। आप इसे सिर्फ मैनेज करेंगे, एक जगह से सिर्फ दूसरी जगह पे इसे भेजेंगे। इसके बरक्स आपको करना यह है कि आपको अपने खाने में शुगर की मिकदार को कंट्रोल करना है, कीटोजेनिक डाइट प्लान को फॉलो करना है, इंटरमिटेंट फास्टिंग करनी है, अपनी बॉडी को शुगर की बजाय कीटोन बॉडीज पे चलाना। आपको रोज़ा रखना होगा, भूखा रहना होगा कि इंटरमिटेंट फास्टिंग जिस पे मैं अमल करता हूँ वो ये कि दिन में 16 घंटे आप भूखा रहते हैं और 8 घंटे के टाइम फ्रेम में आप खा सकते हैं। सैलेड को अपनी खुराक का हिस्सा बनाएं कि इसमें phytonutrients होते हैं। phytonutrients नेफ्रो प्रोटेक्शन करते हैं, आपकी किडनीज को हाई ब्लड ग्लूकोज से बचाते हैं, नेफ्रॉन्स को ऑक्सीडेशन से बचाते हैं, किडनी फंक्शन को नॉर्मल रखते हैं। सैलेड में पाए जाने वाले phytonutrients एंटीऑक्सीडेशन प्रॉपर्टीज रखते हैं, ये हाई ब्लड ग्लूकोज से होने वाले बैड इफेक्ट्स को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। यहाँ मैं उन लोगों से मुखातिब हूँ जो इनिशियल स्टेज पे हैं। डेफिनेटली अगर एंड स्टेज किडनी डिजीज का आप शिकार हैं तो उसमें आप सैलेड नहीं खा सकते हैं because of high amount of potassium, calcium and other nutrients in it. हम में से अक्सर लोग ये नहीं जानते कि रोज़ाना लीमू पानी पीने के क्या फ़ायदे हैं, किस तरह से लीमू पानी आपको मुख्तलिफ बीमारियों से बचा सकता है। यहाँ लीमू पानी से मुराद बग़ैर चीनी और नमक के सिर्फ लीमू और पानी है। पानी ठंडा या गर्म हो सकता है, डिपेंड करता है मौसम पे या आपकी पर्सनल चॉइस पे। पहला बड़ा फ़ायदा यह है कि ये आपके फैटी लिवर को ख़त्म कर देगा। लीमू पानी में ऐसे phytonutrients पाए जाते हैं जो हिपैटोस्टीएटोसिस को इम्प्रूव करते हैं। हिपैटो मतलब जिगर, स्टीएटोसिस मतलब जिगर में जमा होने वाली चर्बी। लीमू पानी इस चर्बी को डिसॉल्व करने की खासियत रखता है, इसे पिघला देता है। इसके साथ और चीज़ें जो हिपैटोस्टीएटोसिस को कम करती हैं उनमें प्योरीफाइड बाइल सॉल्ट्स, कोलीन और low fat diet as in ketogenic diet शामिल है। ये 14 दिन के अंदर तकरीबन 50% तक फैट आपके लिवर से कम कर देती हैं। और अगर आप लीमू पानी भी इसमें मिला लें तो आप इस प्रोसेस को मज़ीद स्पीड अप कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे है कि ये आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। कोलेस्ट्रॉल बुरा नहीं है और एक मुकम्मल वीडियो मैं पहले इस पे बना चुका हूँ, लेकिन मान लें कि आपका लिवर सुस्त है, आपका गॉल ब्लैडर सुस्त है, बाइल प्रोडक्शन सही से नहीं कर पा रहा और एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रॉल आपके सिस्टम में जमा हो रहा है, तो लीमू पानी बाइल के फ्लो को मैनेज करेगा और इस कोलेस्ट्रॉल से आपको निजात दिलाएगा। अगले नंबर पे है वेट लॉस। ये एक गलत इंफॉर्मेशन है कि लीमू पानी वेट लॉस करता है। हकीकत यह है कि लीमू पानी में ऐसे phytonutrients पाए जाते हैं जो कि इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करते हैं और नतीजे में ये इनडायरेक्टली वेट लॉस की वजह बनता है। तो मेरा मशवरा है कि अगर आपको वेट लॉस करना है तो ये ना लिखें कि how to lose weight, बल्कि ये लिखें कि how to reduce insulin, कि हर वो चीज़ जो आपकी इंसुलिन कम करेगी वो आपका वेट लॉस भी करेगी। इनफैक्ट अगर आप कैलोरी डेफिसिट में भी हैं तो भी आपके फैट सेल्स श्रिंक नहीं करेंगे, सुकड़ेंगे नहीं जब तक इंसुलिन नीचे नहीं आएगी। चौथे नंबर पे है कि लीमू पानी एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज रखता है, या आपको जल्दी बूढ़ा नहीं होने देता। चूहों पे ये स्टडी की गई थी और रिजल्ट्स में 2 हफ्ते का एक्सटेंडेड लाइफ स्पैन देखने में आया जब इन्हें लीमू पानी दिया गया। 2 हफ्ते ज़्यादा नहीं है, लेकिन इमेजिन करें कि कितना फ़र्क पड़ सकता है अगर आप आज के बाद रोज़ लीमू पानी पीना शुरू कर दें। लीमू पानी माइक्रोबायोम की लाइफ बढ़ाता है। ये फ्रेंडली बैक्टीरियाज हैं जो आपकी बॉडी में रहते हैं और आपको बीमारियों से बचाते हैं। अगले नंबर पे है कि जी लीमू पानी एंटी कैंसर इफेक्ट्स रखता है। इसका मतलब ये नहीं है कि लीमू से आप कैंसर ट्रीट कर सकते हैं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, बल्कि लीमू से आप कैंसर से बच सकते हैं। टेस्ट ट्यूब स्टडीज़ में ये बात सामने आई कि लीमू फेफड़ों के, ज़बान के और कोलोन के कैंसर सेल्स को मारने की सलाहियत रखता है। छठे नंबर पे जो बात है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि लीमू पानी आपको गुर्दे की पथरी से बचाता है। लीमू में सिट्रस पाया जाता है जो बॉडी में ऑक्सलेट के साथ बाइंड करता है और स्टोन फॉर्मेशन को रोकता है। ऑक्सलेट स्टोन सबसे कॉमन टाइप है गुर्दे की पथरी की, तो जो लोग पथरी का शिकार हैं उनमें अमूमन सिट्रेट की कमी होती है। देखिए, मैं जो खुद रेकमेंड करता हूँ और काफ़ी अरसे से जिस पर मैं खुद भी अमल कर रहा हूँ वो ये कि lemon juice का आधा कप या एक पूरा कप आपको रोज़ाना पीना है और आप महसूस करेंगे कि 2 हफ्ते के अंदर अंदर आपकी बॉडी सेम रिएक्ट नहीं करेगी, पहले जैसी नहीं रहेगी। आप बड़ा क्लियरली देख पाएंगे अपनी बॉडी में आने वाली तब्दीलियों को। सातवें नंबर पे है कि लीमू विटामिन सी का एक बड़ा सोर्स है, लेकिन जो बात ज़रूरी है वो ये कि सिर्फ फ्रेश लीमू में विटामिन सी पाया जाता है। आजकल मार्केट में जो बॉटल्ड lemon juice मिल रहा है उसे हीट किया जाता है और हीट करने पे विटामिन सी ख़त्म हो जाता है। बॉडी को तकरीबन रोज़ाना 71 मिलीग्राम विटामिन सी की ज़रूरत होती है और एक फ्रेश लीमू में 31 मिलीग्राम, 31 मिलीग्राम विटामिन सी पाया जाता है। तो ये कहा जा सकता है कि आपकी बॉडी को रोज़ाना की जो ज़रूरत है, आपकी बॉडी की जो रोज़ाना की ज़रूरत है उसमें से आधा हिस्सा विटामिन सी आप लीमू से पूरा कर सकते हैं। नंबर 8 पे है लीमू पानी में पाए जाने वाले phytonutrients, स्पेशली नारिंजिन।
ये phytonutrient अल्जाइमर डिजीज़ की ट्रीटमेंट में बहुत मुफीद पाया गया। ये anti microbial, anti fungal, even anti viral properties रखते हैं। तो लीमू पानी को आप अपनी रूटीन का हिस्सा बनाइए। एप्पल साइडर विनेगर को भी अगर आप लीमू पानी में शामिल कर लें तो मैं समझता हूँ कि इससे बेहतरीन रेमेडी और कुछ हो नहीं सकती।